वेलकम टू ओनलाइं क्लसेश तो वोट आर वी डिस्कुसिंग वी डिस्कुसिंग क्लास 6 चैप्टर 1 जोग्राफी पार्ट 3 पार्ट 2 में हमने प्राइम मेरीडियन कर लिया रहे हैं कि वही प्राइम मेरीडियन क्या होता है तो बिटिश रोयल अब्जरवेट्री है जहां प डिस्कुल्ड ग्रॉस यह मेरीडियन आप शबको पता लग जुका है तो यह जो है यह उन्हारा प्राइम मेरीडियन आप सबको पता लग चुक अब नहां इस वाला इस यह जरो डिरी लूगी टिवलागी ति और यहां से जो है इस तरीके से आगे बढ़ता है और यह डिग्री बढ़ता है फिर ने बागी देखते हैं मेस्ट प्राइम मेरीडियन और आप सब देख रहे हैं यह इस अर्थ को दो एक् sigma आठ कर रहा है मज बिल्कूल कर रहा है मेरिडियन इस्को कर रहा है यह जितने बी इसको घूर्ण is करतार है परिंग अगर एक इसको इसको और एक तरीके से दो पार्स में डिवैड है इसको यह दो इकल किर। मदने कि आपी प्राइम मेरेट इसको नौर्फ नीचे स्अधर Τाफ कर से इसको शें इसको बें टश knows-fast और इसको वेस्टर नोटर बीश्विर इसको बुलेंगे वही यह आप कर सब्सक्राइन है चलिए देखते हैं वर इधर हो गया मरा वेस्टन हमिस्फिर ठीक है therefore, the longitude of a place is followed by the letter E the longitude of a place is followed by the letter E कहां पे, east one side पे, for the east letter E for the east and letter W for the west W for the west अब, it is however, interesting to note that 180 degree east and 180 degree west meridians are on the same line कि हमारे जो 180 degree eastward है और 180 degree westward है वो, same line पर है यह जानना में बहुत ज़्यादा interesting है हमने देख लिए 180 degree तक इधर आता है, 180 degree तक इधर आता है अब जो हमारे 180 degree east है और 180 degree east और 180 degree west है वो दोनों एक दम सेम लाइन पर है इस तरीके वो दोनों की दोनों क्या सेम लाइन पर है चाड़िए यह हमें पता लग गया भी सेम लाइन पर है अच्छा तो लो ठीक है अब आगे देखते हैं नव लुक अट दे ग्रिड अव नव लुक अट दे ग्रिड अव पैरल्लस अव लाइन पर लोग फिगर तो पॉइंट यह आपको तूपंट सिक में ग्रिड का फिगर दिया हूँ है तो अच्छी तरह से एलाइस कर लेते हैं कि इसमें क्या है कि पैरलेल्स अव लाइटिटूड यह देखी पैरलेल्स अव लैटिटूड यह देखिए सारे मेरिडियंस अव लाइटिटूड विग्यों इस सबका मिश्चर बनाया हुए है यहां पर फूपंट सिक्स में ऑन पूरा का पूरा एक ग्लोब हो गया जिसमें लाइटिटूड और सब्सक्राइब दोनों के दोनों साथ में है तक कोई दिक्कत है कोई परिशानी परिशानी की संभाव भी नहीं तो कि हमें यहां से सबसब पता लग रहे क्या क्या है यह तो हमारा हो गया अब आगे चलते ह एनी पॉइंट ऑन दे ग्लोब वेएजिली इफ यू नो इट्स लेटिटूड और लोंगिटूड तो यू के लोकेट एट एनी पॉइंट ऑन दे ग्लोब बेरी एजिली आप जो है अपना कोई भी पॉइंट अगर यहां पर लोकेट करोगे तो उसे ग्लोब पर हम आसानी से लोकेट कर पाएंगा क्यों ऐसे लाटिट्यूड़ अगर हमें पता है कि यहां से वह कितमी वह धूरी पर है quieran और तो यह आंप ने हो mo किस तरीके से होता है अब पूर एक्जामपल दूबरी और आसाम इस सीच्वेटेड एट 26 डिगरी नॉर्थ लेटी तुट पर इस तरीके का कोई होगा अब इस तरीके का कोई हैँ उस पर जो आसाम जो एट दूबरी लोकेटेड नाइंटी डिगरी ईस्ट लोग है वो 90 तो इस तरीके की जगह पे हमारा आसाम लोकेटेड़ है पाइंड आउट पॉइंट वेर इस तू लाइन कट इच अधर एट पॉइंट विल बीड़ लोकेशन अब यह हमने लेटिटूड पता लगा लिया लोंगिटूड पता लगा लिया अब उन दोनों को जैसी हमने लोके हैं वही उसकी लोकेशन है तो हमें लोकेशन पॉडूबरी इस तरीकी से पता लगा लिया है कि यह कहां to understand this to understand this clearly draw equidistant vertical and horizontal lines on a paper यह पर हमने एक पर है इस पर हमने और सब्सक्राइब यह जो है भरीजनेंटल डॉढंग ए ओर सब्सक्राइब और सब्सक्राइब प्रोसम स्मॉल सर्कल्स रेंडम ली और पॉइंट्स वेर इस वरिजेंटल एंड वर्टिकल लाइंस इंटर सेट इस नेम दीस स्मॉल सर्कल्स एज एबी सीडी कोई से भी पॉइंट्स लेकि हमने यह विश्डी वना जी वह यह है चलिए यह लोकेशन में पता होनी चाहिए लेट वर्केट घंडे रीप्रिजेंट इस नोंगित्यूर्ड तुई लोगिट्यूर्टे लॏसिए के सीच लॉंगित्यूर्ड को कि इसको लगित्यूर्ध को रियुस्ट अर्वार था इधर था लॉनगित्यूर्ड है हुए यह व्मरा लोंगिट्यूड हुगय कोई परिषान ही ब्लकुल नहीं अब आगे देखते है अब अब वाइट बडिकल लाइंस रिप्रेजेंट इस हो कि अब ट लेट वाट लेट वाइंस रिप्रिजेंट यह जो वर्तिकल लाइंस से ना की स्ट को इसको रिपिजन कर रही है पता दिया वहने आपको एंड होरीजोंटल लाइन लाइन अग्टीज यह नॉर्फ लेटिटीट रिटीटीट कि इसको लेटिटीट माना कुछ मिस्मेंट होगा ठीक है तो यह हमारा north latitude हो गया और यह east longitude हो गया अब now you will see that circle A is located on B degree north latitude and one degree east longitude यह कहां पे है यह हमारा कहां पे B degree north latitude और one degree east longitude ठीक है इस से हमारा x की location पता लग भी अब इसी तरीके से कोई इन चीक पाफ्स कर सकते हैं कि की location क्या होगी डीघी ओर 9 3 2 2 तरीके से अमें जो इसकी location ौकिेस्थ पता लगा यह हम 2 committed कर रहे हैं उनकी location हमें उसे आराम से पता लग तो यह हम इस तरीके से अलग अलग पर यह लोकेशन जो है प्रप्त कर सकते हैं घर्ली हमने चलिए आगी चलते हैं अब हमारा आगे क्या आता है लोंगेट्यू रेंट टाइड इससे पहले जो भी हमने यह पड़ा चाइं बताने के बारे में यहां पर इस मैप को साफाफ देगे घ्रीन विश्ज बीफॉर और अएल्ट कि हमारा क्या है इंग्लेंड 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 का जीरो डिग्री बताने आपने को कहां पर इंग्लेंड को यह को लिए लोकेटिड अब इस प्लस लॉकेशन स्थर्यलदि Ministry आहां पर यहां पर जाएंगे अगर तो यह प्लस में आगा यह थे प्लस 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 अगाएंगे अगरही कि फिरी 2024 में लौयंडateg यहां पर प्लस प्लस कर वहला सकता उतना प्लस तो यह आपको पता हो चाहिए कि एड में प्लस और बिफोर में मैंने स्टी वहां पर टाइम हो रहा है मांस ठीक है कि यह आपको पता लग गया अब हम इसमें आपके जो पॉइंट से वह मैंने आपको बता दी अब आगे देखते हैं कि अब आगे हम देखें क्या लॉंगीट्यूड तो हमने लॉंगीट्यूड देख लिए हमने कई तरीके के जो लाइन सी लॉईट्यूड सी वह देख ली लॉंगीटीूड़्यूड प्रायम मेरिडियन ट्रॉपिक औव चैंसर लइदि यो सारी चिज़ेंगे अब हम देखे आज हम जो यह हैं दूसरा अलग बढ़ने वाले हैं तो the best means of measuring, the best means of measuring time is by the moment of the time. Time को measure करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है? Earth की moment को अच्छी तरह से study करना है. Earth की moment को study करके हम इसे पढ़ सकते हैं आसानी से. चलिए देखते हैं. और the moon से भी हम कर सकते हैं और planet से भी कर सकते हैं. Moon भी rotate करता है, planet भी rotate करता है, अर्थ भी rotate करता है. तो इन सब के rotation से यह हमारा time जो measure कर सकते हैं. पहले के time पर गड़िया तो होती नहीं थी. तो लोग इनी के समय जब उन्हें नोलेश थी हमारे जो बड़े-बड़े विद्वान थे वह इनसे ही समय का अनुमाल लगा लिया करते हैं अब आगे देखते हैं आप सब जानते हैं सन हमेशा सुबह सुबह उग जाता है तो श्याम होती ही ढ़ल जाता है अब नेचरली इस बेस्ट राइम कीपर थूआउट दगा नाउ लोकल ताइम या नाव लोकल टाइम या ये रिकॉंट्वाइव कास्ट वाइब लगाव इस तुबह उग्या है उसकी अगोर्डिंग हम टइम को मेजर कर सकते हैं तुक उनाइस कर सकते हैं इच इस शॉर्टे जो सन की शेडव है वह शौट होती है मतलब छोटी होती है कब नून के टाइम् के और लॉंगेस्ट हो जाती है कब सन्राइज और संसेट के टाइम् के ग्रेग्ट संसेट होता है हमारी यहां पर हमें बता है तो यह हमारा एक पॉइंट हो चुका है अब आगे देखते हैं क्या बोलता है यह चलिए आगे चलता है वेंड़ प्राइम मेरिडियन अफ ग्रीन वीच हैस देशन अधर हाइस पॉइंट इन देश्काय अल्ड़ प्लेसे अलोंग इस मेरिडियन अगर सन ग्रीन वीच के उपर है मतलब प्राइम मेरिडियन के उपर होगा अगर मेरिडियन के उपर सना चुकाई तो हाइस पॉइंट हो रहा होगा सबसे ज्यादा सन की रोशनी बढ़ती है तो यह हो गया है अब आगे देखते हैं यह आपके पॉइंट है जो आपको याद रहे हैं आपसे क्यूशन में कुछा जासकता है कि मिड्डे और नून हाइस पॉइंट इन देश्काय कौन सा है तो प्राइम मेरिडियन और ग्रीन सबसे नून होगा पके में यह सब फरीं जोक्ति में मिड्डे होगा सब में मुझा और आप के भील के सिर्ट करता है यह वैस्ट शोण pretth मिस में रोक algumas एसे जिसी हमरा अर्थ है यह क्या करता है बैस फूरे अपनी एकस्स पर यह नहीं सब्सक्राइप यह वैस्ट किसी है ऐसे रोटेट करें गया इस तरीके से रोटेट करता सैंट जिसकी रोटेशन की जो है कि उसको समयने भाई चदिया आगी चलते हैं तो स्थे मिस्ट अभी इस्टो ग्रीज विल बीएड़ आफ ग्रीज इसमें बता हुए तो उसके बाद अगर हम चलें तो अगर जाएं इससे उपर इधर इधर चलें तो यहां पे सब सब्सक्राइब तो यहां पर माइनस होगा इधर जा रहे हैं तो वही बात कर रहा है वहां पर यह हमने देख लिया है अब आगे चलते हैं कि दर रेट ऑफ दिफ्रेंस कैन बी कैल्कुलेटेड एड इस फोली इन में जो डिफ्रेंस है रेट में हम कैल्कुलेट कर सकते हैं कही तरीके देख लेएं दर्थ रोटेट्स कि दिफ्रेंस कर जाता है कितने गंटे में कितने गंटे में इसका मतलब क्या हो गया एक डिगरी में कितने गंटे में रोटेट करेगा चोईस बटे चोईस डिवाइड़ गाय थी सिक्स्टी तो बारा दुआ चोईस बारा तिया चटीस थीस और ये फंदरा तो एक बटा फंदरा गंटे आर मतलब गंटे यह मारा एक डिगरी में हो गया तो यह हमने देख लिया विच मीन्स फंदरा डिगरी एन आवर वर वन अब आगे देखते हैं यह हमारा निकल के आगया अब आगे देखते हैं यह हमरा यहां से निकल गया में आपको बताए रिया किसे निकला है तो यह वहां पर टाइम है बारा नून असकि अठी टाइम फिट डिगरी इस्ट अब ग्रिण विट से पिती डिगरी इस्ट बताना है क्या टाइम होगा तो इस वुप यह पर से प्लस्वी आना चाहिए प्लस करते हैं विल भी बाट आपको बताना है तो फिफ्टीन डिगरी में हमने अब कि इतना घंटा लगता है एक गंटा और चार मिनिट भी लगते हैं अभी हमने देखा एक डिग्री में इतने चार मिनिट लगते हैं 15 डिग्री में कितने मिनिट लगेंगे पंद्रा चोक 30 साट मिनिट क ties भी SAY मैं इसमें आप 60 मिनिट जोड़एं क्या चाहिए ब४्चि है मतलब बारामें आप 60 जोड़ो क्यों क्यों क्यूंकि हम यिसटव दताना आप मैंने आपका अब ऊंप बतारी इसमें तो साट मिनिट जोड़ो बारा बजरी साट मिनिट और जोड़ दोगे तो कितने बज्जाएंगे एक बज्जाएंगे एक बज्जाएंगे आपका अंसरा हुजाएगा वन पीम ठीक है that is one hour आएड़ ग्रीन विच ताइम से एक घंटे आगे जा रहे हैं बिल्कुल बटेफिट डिग्री वेस्ट ऑग्रीन विच ताइम विल बी वेहाइंड ग्रीन वीच थाइं मगर अगर हम्हें इस्टम नाजाकि वेस्ट में ने बताया थी तो कम होते हैं तो निट कम हो जाएंगे तो ग्यारा नून बज़ेगा ग्यारा एम होगा ग्यारा नून मतलग ग्यारा एम तो क्यों बिन्हाइंड होगा अगर वेस्टवर्ड बोलेगा तो इससे हमें टाइम फ्रेम पता लग रही अलग लग जगों की similarly at 180 degree it will be midnight when it is 12 noon at greenwich अब यहां पर ग्री में क्या होगा वह बताना है आपको कितने होना चाहिए अब मिन आपको बताया पंदरा डिग्री में तो बारा तो बारा घंटे आगे अपने है कितने आगे भारा घंटे है तो बारा घंटे आगे जाएंगी तो तो चलेंगी यहां पर वह बज़ एक्षैन में आ गया कि बहु कौन से समय क्या हो सकता है चलिए आगे चलता है है इस अगलेश प्लेस आफ वर्च कैन बीए जिस्टेड एड इस टेड़ आप जो है जब सन हाईस प्टोगा इंद इसकाई में मतलब हो हमारे गैं विच के उपर होते हैं तो आप वर्ट को एडजर्श कर सकते हैं 12 o'clockosure लुपर में उतक जाए कि टाइम शोन बाइं सच वाच विल गिव दर लोकल टाइम एड पर लेट प्लेस की जो वाच यह वह अगर बारा को क्लोक के आगे हम देखेंगे जैसी यह हो जाएगा इसके बारा क्लोक पर सेटल कर दो इसको कर दिया जैसे देखा कि बेस सब्सक्राइब हो चुका है You can see that all the places on a given meridian of longitude have the same local time. और जो यह meridians होते है ना इन पर जो भी local time होता है और सेम होता है. जिसे green beach पर जो है, green beach में हो चुका है. जैसे green beach में क्या है? Green beach में जो है कही तरीगी चीज़े हो चुकी है. तो यहाँ पर हमने यह देख लिया. Meridian जो है, यह मैंने आपको बता ना Meridian, यह zero degree वाला, जो green beach में होता है. Green beach. यहाँ पर सबका time सेम होता है. सबका time सेम, green beach में माल लो 12 बज़रे हैं, तो इधर जो भी देश हैं, जित्ते भी हैं, उनमें भी 12 बज़रे हैं. ठीक है? उन सब में क्या बज़रे हैं? 12. तो सेम local time होता है. ठीक है? तो यह आपको यहां से पता लग गया, जितने भी Meridian होंगे न, जितने भी यहां पर यूँ यूँ करी के Meridian होता है, सब पर एक ही time होता है. ठीक है यह पता लग गया, अब हम आगे हमारा India का किस तरीके का standard time होता है, यह हम हमारे next part में करेंगे. इस порण में हम ने यह सार जान लिया, अब अगले part में हम ंडिया के standard time केभरें बारें बात करेंगे, इंडिया का standard time किस तरीके सेुनकालता है, उन्हों इसने अपना मेरीडियन क्या बनाया हुआ चलिए तो अगले पार्ट में देंगे तब तक के लिए थैंक्यू वरी मैच